देखूं क्या काम मिला है आज जमा और घटा के सवाल जमा और घटा मैं भी सिखूंगा दस में से पाँच गए तो कितने बचे ये दो आसान है मिष्टी मिष्टी दी दी देखो मैं स्लेट लाया हूँ मैं भी पढ़ाई करूँगा आप अपना काम करना और मैं अपना काम करूँगा केरी और पढ़ाई और लड़ू जरा देखूं तो केरी तुम क्या लिख रहे हो मैं गह लिख रहा हूँ ओ गिरी गह ऐसे नहीं लिखते हैं आओ मैं सिखाती हूँ गह लिखना देखो आधा गोल एक और आधा गोल ऐसे एक डंडा अरे वाह मिष्टी मुझे तो गह लिखना आ गया देखो आधा गोल दूसरा आधा गोल एक डंडा इधर देखो मुझे तो गह लिखना आ गया घह की छट तो बंद ही नहीं करी याद रखो के लिए जैसे घर की छट होती है न वैसे ही घह की भी छट होती है बिना छट के तो घर ही नहीं होता अरे तुम लोग इतनी मेहनत कर रहे हो ये लो लड़ो खाओ देसी घी के मैंने बनाए हैं तुम्हारे लिए घी घह से घी मुझे तो घह लिखना आ गया और मैंने घटा की सवाल पूरे कर लिए मिश्टी दिदी ये घटा क्या होता है लाओ अब मैं तुम्हें घटा सिखाती हूँ हुइ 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 कैसे समझाओ हाँ ये देखो गिरी इस थाली में कितने लड़ों है लड़ों देखू तो हैं तो तीन हाँ हाँ सोचो तुमने एक खाया और मैंने एक लड़ों खाया तो किते बचें हाँ चार लड्डू एक तुमने खाया एक मैंने खाया तो बच गए पर मिश्टी दिदी लड्डू तो हमने खाये ही नहीं ओ ओ गिरी हमने लड्डू नहीं खाये देखो मैं तो तुम्हें सर्फ घटा समझा रही हूं गिरी को घटा मैं सिखाता हूं पर गिरी अगर खाये होते तो कितने बचते हां मिश्टी दिदी हमने तो लड्डू खाये नहीं पर एक लड्डू गायब है अरे लड्डू खाया गया एक गायब है मैं तो गिवी को घटा समझाने की कोशिश कर रहा था चार में से एक गया बची तीन चार लड्डू कल्लू ने एक खा लिया तो रह गये तीन चार चिडिया के बच्चे बैठे खोसले में एक कया फर्र से उड़ बोलो किते बच्चे तीन कर लुछ